Hey guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Ishansh Awasthi और यार आज के वीडियो में हम लोग पार्ट बी डिस्कस करने वाले हैं New Centres Of Power या फिर ऑल्टरनेटिव Centres Of Power. तो आप सोचेंगे कि मैंने यहाँ पे चैप्टर थ्री क्यों लिखा हुआ है, बट चैप्टर थ्री तो यूएस हेजेमनी है। तो मैं आपको ये बता दूं कि सीबीएसई ने अभी रिसेंटली ये न्यू अनाउंसमेंट करी है दैट जो हमारा यूएस हेजेमनी वाला चैप्टर था वो एंड ऑफ बायपोलैरिटी में मर्ज हो गया है और जो hegemony as soft power, hegemony as hard power and structural power, ये वाले टॉपिक्स हटा दिए गए हैं, जिसके बारे में मैं फर्दर वीडियो बना के आपको समझा दूंगा। सो, अभी हम इस पार्ट बी में ये रिमेनिंग टॉपिक्स कवर करेंगे जो हमने पार्ट वन में कवर नहीं किए थे। और इस चैप्टर के एंड में मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दूंगा आपको जो कि बोर्ड्स में मोस्ट फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो न्यू टॉपिक्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं BRICS, RUSSIA, INDIA and ISRAEL, ये भी New Centres Of Power हैं और ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अकॉर्डिंग में सीबीएसई ने इसको इंट्रोड्यूस किया है। क्योंकि हमारी बुक बहुत पहले ही लिख दी गई थी, इस वजह से ये वाले टॉपिक्स इंट्रोड्यूस नहीं किए गए थे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम the rise of Chinese economy से। तो जैसा कि हमने पार्ट ए में देखा था किस तरह से ऑल्टरनेटिव Centres Of Power हमें पता चली थी डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में, different different, just like Europe में यूरोपियन यूनियन फॉर्म हुई थी, एशिया में एशियान फॉर्म हुई थी। उसी तरह एशिया में एक और पावर इमर्ज हो रही थी जिसका नाम था चाइना। हाँ, चाइना किस वजह से इसकी ग्रोथ हो रही थी? इसकी इकोनॉमिक कैपेबिलिटीज़ की वजह से। चाइना की जो इकोनॉमी थी वो हाईएस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी बन गई थी और चाइना वर्ल्ड को कहीं ना कहीं डोमिनेट कर, कर सकता था on the base of its economy. चलिए जानते हैं कि वो क्या रीजंस थे जिससे इसकी इकोनॉमी को बूस्ट मिला, जो कि इसका नाम आ गया World Politics में, यानी कि सुपर पावर्स में चाइना का नाम आ गया। चलिए देखते हैं। China's economic success is linked to the rise as great power. तो जैसा मैंने बताया कि इसकी इकोनॉमिक सक्सेस ही इसका कारण बनी सुपर पावर बनने का। Second, it is projected to overtake US as the world largest economy in 2040. तो हमने जाना कि यूएस हमारे वर्ल्ड की हेजेमनी है, हमारे पूरे वर्ल्ड को एक तरह से डोमिनेट कौन करता है? यूएस करता है। तो अगर China being a part of Asia, अगर चाइना उसकी ओवरटेक कर जाता है यूएस की इकोनॉमी को, तो हम क्या इसको क्या बोलेंगे? इसको हम यही बोलेंगे ना कि चाइना World Politics में एंटर करके World Politics को भी डोमिनेट कर सकता है अपनी इकोनॉमी की मदद से। इसके बाद देखते हैं, by 1978 Deng Xiaoping announced the open door policy which enabled the higher productivity in economic and technical field. China world level पे अपने सामान को ग्रो बेचने लगा और इंपोर्ट भी करने लगा, जिसकी वजह से इसकी इकोनॉमी को और ज़्यादा बूस्ट मिला। अब हम देखते हैं आज प्रेजेंट डेट में हम इतने सारे फेस्टिवल्स मनाते हैं, हम दिवाली मनाते हैं, रक्षाबंधन मनाते हैं, हम होली मनाते हैं, बट चाइना में तो ये सारे फेस्टिवल्स नहीं मनाए जाते। बट स्टिल जो भी मेजर हम सामान देखते हैं, चाहे वो लाइट्स हों, चाहे वो कलर्स हों, चाहे वो राखी हो, तो वो बेसिकली कौन बनाता है? चाइना से इंपोर्ट होके आती है, क्योंकि वहाँ पे बहुत चीप रेट्स में हमको जो भी सब्सटेंस चाहिए वो प्रोवाइड करा जाता है, जिसकी वजह से चाइना वर्ल्ड लेवल पे उसकी इकोनॉमी को और ज़्यादा इन्हांस करता है। आज आप कोई भी स्मार्टफोन देख लीजिए, उसकी बैटरी चाइना में बनती है। कई बार एसिमिलेशन जो होता है फ़ोन का वो चाइना में होता है। तो आप देख सकते हैं ये किस तरह से इसने बहुत ज़्यादा एक्सपोजर दिखाया है पूरे वर्ल्ड को अपनी इकोनॉमी का। इसके बाद privatisation of agriculture led to the rise of China's economy. अब चाइना के पास रिसोर्सेज भी एबंडेंट अमाउंट में हैं, ऊपर से इसका एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छा है। आप देखते हैं चाइना में कितने ज़्यादा अमाउंट में चावल उगाए जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे वाटर फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल हैं, तो जिसकी मदद से चाइना ने एग्रीकल्चर को प्राइवेटाइज कर दिया प्राइवेटाइज कर दिया। अब आप देखते हैं एग्रीकल्चर फील्ड में कितने सारे किसान इन्वॉल्व होते हैं, और अगर उसको प्राइवेटाइज कर देंगे तो वो लोग अपनी फील्ड को और ज़्यादा ग्रो करने की कोशिश करेंगे, और अच्छी सीड्स लगाएंगे, और अच्छे फर्टिलाइजर्स लगाएंगे, ताकि उनका एग्रीकल्चर और ज़्यादा और ज़्यादा ग्रो हो और उनकी इकोनॉमी राइज कर जाए। तो ये जो इनका स्ट्रक्चरल प्लान था चाइना का वो कामयाब हुआ, जिसकी वजह से चाइना का आज नाम आ रहा है as an alternative centres of power और New Centres Of Power. आज हम प्रेजेंट डे देखें तो चाइना यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का भी मेंबर है, जिसमें सिर्फ पांच परमानेंट मेंबर्स हैं and China is one of them. तो World Politics को भी चाइना कहीं हद तक कंट्रोल करता है। कई बार इंडिया को सुपर पावर बनाने का डिसीजन जब World Politics में लिया गया तो चाइना ने उसे रिफ्यूज़ किया, जिसकी वजह से हम भी सुपर पावर नहीं बन पा रहे हैं। But soon और the later we will be the super power of this world, we all know that. So guys, हमने चाइना का पार्ट पढ़ लिया। अब हम देखते हैं हमारा न्यू पार्ट जो कि है BRICS. BRICS ये टॉपिक बहुत ही चर्चित बना हुआ है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम है कि ये तो बुक में दिया नहीं हुआ है टॉपिक, तो हम ये कहाँ से पढ़ेंगे। तो why fear when I am here. So मैं आपको बताता हूँ ये क्या है। बहुत ही ईजी टॉपिक है और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एज वेल एज आपके एग्जाम के बाद आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने बैठेंगे तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड लेवल पे ये BRICS की जो एसोसिएशन है ये बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती है। बेसिकली BRICS क्या है? ये एसोसिएशन है पांच कंट्रीज़ की, और वो पांच कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं? ब्राज़ील, रशिया, हमारा प्यारा INDIA, China and South Africa. तो ये BRICS हमारे कब फॉर्म्ड हुआ था? BRICS हमारा फॉर्म हुआ था 2006 में, पर तब वो BRICS नहीं था, सिर्फ ब्रिक था। क्यों? क्योंकि तब उसमें S for South Africa add नहीं हुआ था। ये फर्दर ऐड हुआ था तीन साल बाद 2009 में। और 2009 हम बेसिकली एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये देख रहे हैं। अगर आप ऑफिशियली बात करेंगे तो ये 2010 में ऐड हुआ था। तो इसके बेसिक पर्पस क्या था? इसका पर्पस ये था कि ये जो मेजर रीजनल प्लेयर्स हैं अपनी अपनी कॉन्टिनेंट में, ये एक मेजर रोल प्ले करेंगे। इनकी इकोनॉमी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और इनकी आपस में अच्छी कोऑर्डिनेशन बैठे और आपस में पीसफुल पर्पसेस के लिए ये लोग मीट करें, इसलिए एसोसिएशन ये फॉर्म हुई थी। और हर साल इसका एक समिट भी होता है इन्हीं कंट्रीज़ में जो जो इसके मेंबर्स हैं। इसके बाद देखते हैं, the term BRIC was first introduced by economist Goldman Sachs in 2003। तो जब BRICS की फॉर्मेशन भी नहीं हुआ था तभी एक इकोनॉमिस्ट नॉर्मन सैक्स नाम के थे, इन्होंने इसके बारे में बात कर दी थी और इन्होंने बताया था कि 2025 तक जो जी सिक्स के जो कंट्रीज़ हैं ये इसकी इकोनॉमी को पीछे छोड़ देगा। अब जी सिक्स क्या है आप बोलेंगे, ये आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मैं इसकी कंट्रीज़ बता दे रहा हूँ। यूएस, रशिया, फ्रांस, जापान, ये सारी कंट्रीज़ इसमें इन्वॉल्व हैं और ये सारी कंट्रीज़ की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा है वर्ल्ड लेवल पे। तो ये इसकी इकोनॉमी को 2025 तक बीट कर देगा और पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी में हाईएस्ट इकोनॉमी ब्रिक की हो जाएगी 2050 तक। ये विजन था इनका, इन इकोनॉमिस्ट का, जिनका नाम है गोल्डमैन सैक्स। आप आज की डेट में देख ही रहे हैं इंडिया की इकोनॉमी कितनी तेज़ी से बढ़ रही है। अगर हम कोरोना को असाइड रख दें, क्योंकि कोरोना ने पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को स्टेगनेंट बना दिया है और पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी नेगेटिव में जा रही है, but still India is trying harder to get cope up with this problem. और हम देख रहे हैं किस तरह से कोरोना को भी इतने अच्छे से डील किया जा रहा है इंडिया में। ये तो जान लिया कि BRICS कब बनी थी, अब हमें इसके ऑब्जेक्टिव्स जानने हैं कि भाई पर्पस क्या था। तो चलिए पर्पस देखते हैं। तो cooperation and mutual economic benefits, सबसे पहले तो जो ब्रिक कंट्रीज थी, जो पांच कंट्रीज थी, उनमें आपस में इकोनॉमिक बेनिफिट्स हो एक दूसरी, मतलब सारी कंट्रीज़ को आपस में बेनिफिट्स हो। मान लीजिए इंडिया अगर कुछ एक्सपोर्ट कर रहा है तो दूसरी कंट्री वो इंपोर्ट करेगी अपनी कंट्री में, तो इंडिया को प्रॉफिट होगा। सिमिलरली उस कंट्री का कुछ इंडिया इंपोर्ट करेगा तो उस कंट्री को प्रॉफिट होगा। तो इस तरह से इकोनॉमिक बेनिफिट्स बने रहेंगे। Second, non interference on international policies और सपोर्ट इन इंटरनेशनल पॉलिसीज़ दोनों एक ही बातें हैं। मतलब अगर इंटरनेशनल पॉलिसी कोई बनेगी तो उसमें कहीं ना कहीं ये सारी कंट्रीज़ अगर यूनाइट रहेंगी तो स्टैंड ले सकती है एक कंट्री दूसरे का। फॉर एग्जांपल इंटरनेशनल लेवल पे अगर इंडिया कोई पॉलिसी बनाना चाह रही है पूरे वर्ल्ड के लिए तो बाकी सारी कंट्रीज़ इसको सपोर्ट कर सकती हैं कहीं ना कहीं। तो इस, ये भी एक मेजर पर्सपेक्टिव बन जाता है ब्रिक का। इसके बाद equal access to all its member. इसमें क्या था, इक्वालिटी की बात करी गई थी कि ऐसा नहीं कि BRICS में जो रशिया हो गई या चाइना हो गई, पावरफुल कंट्रीज हो गई, ये लोग ही डोमिनेट करेंगी। नहीं, सारी पाँचों कंट्रीज इक्वली ट्रीट की जाएँगी और इक्वली डिसीजन में उनका पार्ट होगा। बट कहीं ना कहीं इसकी जो सिग्निफिकेंस थी या जो रूट थी, जड़ थी, जो इक्वालिटी की बात करी गई थी, वो कहीं ना कहीं हमें धुंधली होती दिख रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि चाइना कहीं ना कहीं इसको डोमिनेट कर रहा है ब्रिक को, इसीलिए इसकी सिग्निफिकेंस आज की डेट में कम है, बट है। इसके बाद vision of a multipolar world, most important point है ये। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है भाई? इसका विजन था मल्टीपोलर वर्ल्ड का। मल्टीपोलर क्यों? क्योंकि हमने देखा वर्ल्ड किस तरह से हेजिमन से जूझ रहा है, सिर्फ यूएस है जो पूरे वर्ल्ड को डोमिनेट कर रहा है। तो कहीं ना कहीं ब्रिक का ऐसा मानना था कि अगर हम स्ट्रांग हो जाएँगे, हमारी इकोनॉमी स्ट्रांग हो जाएगी, हमारी जीडीपी स्ट्रांग हो जाएगी, तो वर्ल्ड में जो डिफरेंट डिफरेंट पावर्स हैं वो इमर्ज होंगी, जो ब्रिक के नाम से जानी जाएँगी, BRICS, और वही मल्टीपोलर वर्ल्ड की स्थापना करेंगी। अब इसके कुछ डेमोग्राफ्स देखते हैं। तो इसकी जीडीपी 16.039 ट्रिलियन यूएस डॉलर, आप समझ सकते हैं इतनी जीडीपी सिर्फ इन पाँच कंट्रीज के पास है, जो कि कितना होता है 23% ऑफ द वर्ल्ड्स जीडीपी। तो किस तरह से आप देख सकते हैं कहीं पूरा पूरा एक वर्ल्ड एक तरफ और ये 23% की जीडीपी सिर्फ इन पाँच कंट्रीज से आ रही है। इसके बाद पॉपुलेशन 42%। अब आप देख रहे हैं इसमें जब इंडिया चाइना एक साथ हो जाता है तो पॉपुलेशन अपने आप बढ़ जाएगी, तो हम कहीं ना कहीं डोमिनेट कर सकते हैं वर्ल्ड को। बट हमारा विजन क्या है? मल्टीपोलर वर्ल्ड का। इसके बाद share in the world trade is 16%। तो अब आप देख रहे हैं किस तरह से इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है। जब सारी कंट्रीज़ की आपस में मिल जाएँगी, एक दूसरे से इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेंगी, ट्रेडिंग करेंगी, तो अपने आप ही शेयर्स इंक्रीज हो जाएँगे। So I hope you are well aware of this topic BRIC, और अब आपके लिए कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है। हमारी जो अगली न्यू Centres Of Power है वो है रशिया। तो रशिया न्यू इमर्जिंग पावर क्यों है, ये तो बट ऑब्वियस है, क्योंकि जब हमारा वर्ल्ड बाइपोलर था तब इस जो वर्ल्ड था वो दो पावर्स में डिवाइडेड था, यूएसए एंड यूएसएसआर। तो रशिया यूएसएसआर की द मोस्ट डोमिनेंट कंट्रीज थी, जितने भी डिसीजंस यूएसएसआर के द्वारा लिए जाते थे वो रशिया लेता था। And after the disintegration of USSR in 1991 all the policies and weapons including nuclear weapons were inherited by Russia. जितनी भी पॉलिसीज थी, जितने भी वर्ल्ड के ट्रेड्स थे, अफेयर्स थे और जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस थी, उसको हैंडओवर किसको कर दिया गया? रशिया को, या हम बोल सकते हैं रशिया ने उन सबको टुक ओवर कर लिया। इसलिए ये एक न्यू इमर्जिंग पावर कहला सकती है वर्ल्ड की, और ये वर्ल्ड को कहीं ना कहीं कभी ना कभी डोमिनेट कर सकती है। चलिए जानते हैं कुछ उन रीजंस के बारे में जिसकी वजह से हम रशिया को एज एन अल्टरनेटिव सोर्स देखते हैं पावर का।
Dominant country among the 15 countries of USSR हमने जान लिया। इसके बाद अबेंडेंस ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज की कमी नहीं है, यहाँ पे ऑयल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस सब कुछ इजीली एक्सेसिबल है और ये कई हद तक एक्सपोर्ट भी करता है पूरे वर्ल्ड को। तो जाहिर सी बात है जब ये एक्सपोर्ट करेगा तो इसके पास पैसा भी आएगा, रेवेन्यू जनरेट होगा और ये एक नई पावर के रूप में इमर्ज हो जाएगा। इसके बाद न्यूक्लियर पावर है, इसके पास न्यूक्लियर की अबेंडेंस है। जैसे मैंने बताया कि यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेट होने के बाद सारी जो भी पॉलिसीज़ थी या सारे जो इक्विपमेंट्स थे यूएसएसआर के, वो किसने हैंडओवर, किसको हैंडओवर कर दिए गए थे? रशिया को। इसके बाद देखते हैं member of United Nation Security Council. United Nation Security Council इस वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा important and the most powerful organisation है। क्यों? क्योंकि इसमें जो पांच पावरफुल कंट्रीज हैं, US, Russia, China, France and Britain, ये पांच पावरफुल कंट्रीज इसके परमानेंट मेंबर्स हैं और बाकी सारी सेवरल नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं। तो अब परमानेंट मेंबर है वर्ल्ड की मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन की, जिसको जो वर्ल्ड के मेजर डिसीजंस लेती है, तो ये पावरफुल हो ही जाएगी अपने आप। इसके बाद second military power of the world. अब मैंने इनिशियली भी आपको बताया था कि इसकी मिलिट्री सफिशिएंसी बहुत ज़्यादा है, इसकी रेड आर्मी है, उसको वर्ल्ड की मोस्ट पावरफुल आर्मी में कंसीडर किया जाता है। तो अभी हमने रशिया का पार्ट देखा, अब हम उस कंट्री की बात करते हैं जो कि हर एस्पेक्ट से बेस्ट कंट्री है इस वर्ल्ड की, जो कि है इंडिया। तो चलिए इंडिया के बारे में बात करते हैं। और जब हम इंडिया की बात करेंगे तो हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के इंडिया की बात करेंगे, मतलब 2000 के बाद के। तो twenty first century India is a multi dimensional power. Multi dimensional मतलब बहुत सारी डायमेंशंस में इंडिया के पास पावर है, whether it is economic power, whether it is military power और सॉफ्ट पावर, कल्चरल पावर, हम हर एस्पेक्ट की बात कर रहे हैं जब हम मल्टी डायमेंशन की बात करेंगे। इसके बाद फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है इंडिया इस वर्ल्ड की। ये हम, हमें और आपको पता है हमारी जीडीपी कितनी तेज़ी से राइज कर रही है। अगर हम कोरोना को असाइड कर दें और अगर हम कोरोना की भी बात करें तो इंडिया कितने अच्छे से कंडीशंस को कोप अप कर रही है। हम देख रहे हैं वर्ल्ड में इतनी बड़ी-बड़ी सुपर पावर्स कंट्री भी इसको इतने अच्छे से डील नहीं कर पा रही है जितने अच्छे से इंडिया ने आज करके दिखाया है। इसके बाद अब कल्चरल सुपीरियॉरिटी। कल्चरल सुपीरियॉरिटी हमारा एक बहुत बड़ा पर्सपेक्टिव है एंड रीज़न है जिसकी वजह से हम सुपर पावर बन सकते हैं। क्यों? हमने अमेरिका के बारे में जाना था कि ओपन नेचर ऑफ अमेरिका की सोसाइटी ही एक कारण थी उसका हेजिमनी को कंट्रोल करने का, या कंस्ट्रेंट थी अमेरिका की हेजिमनी के लिए। बट इंडिया के केस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारा कल्चर बहुत ही सुपीरियर एंड ऑथेंटिक कल्चर है। हम देखें इंडस वैली सिविलाइजेशन, हड़प्पन कल्चर हमारा कब से चला आ रहा है, हमारी one of the oldest civilization है और हमारी सिविलाइजेशन सुपीरियर सिविलाइजेशन भी है। हम आज बात करें, हम योगा को एम्फेसाइज करते हैं इंडिया में, हम बड़ों की रिस्पेक्ट करने को एम्फेसाइज करते हैं, हम एजुकेशन पॉलिसीज़ लाते हैं वेलफेयर के लिए कंट्री की, हम डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल्स को राइट को प्रमोट करते हैं, हम डाइवर्सिटी को प्रमोट करते हैं, पर और किसी कंट्री में ऐसा नहीं होता है। तो हमारा कल्चर कितना सुपीरियर है, हम सबके साथ सबके विकास में ही बिलीव करते हैं, इसीलिए आज इंडिया एक इमर्जिंग सुपर पावर कंट्री बन रहा है। इसके बाद पॉपुलेशन, पॉपुलेशन एक one of the most important कारण है जिसकी वजह से हम सुपर पावर बन सकते हैं और हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भी प्रपोजल रख सकते हैं इंडिया को परमानेंट मेंबर बनाने का, क्योंकि हमारी कंट्री डाइवर्स है, हमारी कंट्री डेमोक्रेटिक कंट्री है और हमारी कंट्री में 130 करोड़ से भी ज़्यादा लोग रहते हैं, जिसकी वजह से हमारी कंट्री को एक बूस्ट मिलता है, एक पावर का सोर्स होता है। जब ज़्यादा लोग होंगे, जब वर्ल्ड में ज़्यादा पॉपुलेशन कवर होगी तो हमारे पास पावर भी ज़्यादा होगी। इसके बाद targeting goal of five trillion economy, India का जो गोल है वो फाइव ट्रिलियन की इकोनॉमी को, को कवर करना है या फिर ऑक्यूपाई करना है, जो कि बहुत जल्दी ही हम उसको कवर कर लेंगे। One of the largest market of the world. अब हम देखें इंडिया हमारी कंट्री क्योंकि डाइवर्स है, वैरायटी ऑफ पीपल हमारी कंट्री में रहते हैं, हर कम्युनिटी के लोग रहते हैं, हर रिलीजन के लोग रहते हैं। तो जब डिफरेंट कम्युनिटीज़ के और रिलीजन के लोग रहेंगे, वो लोग अपने डिफरेंट डिफरेंट फेस्टिवल्स भी मनाएंगे, वो लोग अपने डिफरेंट डिफरेंट प्रैक्टिसेस भी करेंगे, जिसकी वजह से हम लोग को बहुत सारी नई नई चीज़ें ऑक्यूपाई करनी पड़ेंगी या मंगानी पड़ेंगी वर्ल्ड से। अब आप देख लीजिए दिवाली पे लाइट्स लगाई जाती हैं घरों में, वो इंपोर्ट करते हैं हम वर्ल्ड से, हम बेसिकली चाइना से इंपोर्ट करते हैं क्योंकि वो चीप रेट्स में हमको प्रोवाइड करता है। और हम राखी इंपोर्ट करते हैं चाइना से, हम कलर्स भी इंपोर्ट करते हैं चाइना से। तो अब अगर इंडिया ने बैन कर दिया कि हम चाइना से नहीं लेंगे तो चाइना का कितना बड़ा लॉस है आप समझ सकते हैं। या वर्ल्ड में किसी भी कंट्री पर इंडिया ने बैन लगा दिया कि हम यहाँ का यहाँ का रिसोर्सेज हम ऑक्यूपाई नहीं करेंगे, तो उस उस कंट्री के लिए बहुत बड़ा लॉस है। कोई भी वर्ल्ड की कंट्री ये नहीं चाहेगी कि इंडिया के साथ उसके रिलेशनशिप स्ट्रेन हो या ख़राब हो। इसके बाद हम देखेंगे 200 million people of the India are spread across the world. अब हम पूरे वर्ल्ड में कहीं भी किसी भी कंट्री में चले जाएं, हमें वहाँ पे इंडियंस मिल जाएंगे क्योंकि हमारी कंट्री की पॉपुलेशन ही इतनी है। टेक्नोलॉजिकल फील्ड में हम देखते हैं कितने सारे ही फॉरेन कंट्रीज़ आती हैं हमारे यहाँ के आई आई टीएंस को हायर करने के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्रिएटिविटी है और पूरे वर्ल्ड में जब इंडियंस फैले हुए हैं तो कहीं ना कहीं उसका भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। इसके बाद मिलिट्री पावर, हमारी रैंकिंग फोर्थ है इस वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में मिलिट्री बेस पे। मतलब हमारी मिलिट्री आप देख सकते हैं कितनी एफिशिएंट है, सब सेल्फ सफिशिएंट है कि हमें मिलिट्री फोर्थ नंबर पे कंसीडर किया जाता है। इसके बाद न्यूक्लियर कंट्री है इंडिया। आपने देखा था किस तरह से, अ, जो N N P T and nuclear non proliferation treaty, इस पे इंडिया ने साइन नहीं किया था, जिसकी वजह से इंडिया भी एक न्यूक्लियर कंट्री बन गई थी और न्यूक्लियर एक्सप्लोसिव्स रख सकती थी पीसफुल पर्पस के लिए। इसके बाद make in India, most important point, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट पे इसीलिए इतना ज़्यादा एम्फेसाइज किया है ताकि इंडिया जब सेल्फ सफिशिएंट हो जाएगी, जब हम अपने प्रोडक्ट्स खुद ही बना सकेंगे तो हम पूरे वर्ल्ड को एक्सपोर्ट भी कर सकेंगे और जिसकी वजह से काफ़ी सा-, काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होगा हमारी कंट्री में और हम और ज़्यादा डेवलप होते जाएंगे। तो I hope आपको इंडिया की सुपीरियॉरिटी के बारे में पता चला होगा और ये क्यों, अ, इमर्जिंग वर्ल्ड पावर है इसका भी रीज़न आपको समझ में आया होगा। अब हम आज की वीडियो का लास्ट टॉपिक देखेंगे, ISRAEL। ISRAEL एक मिडिल ईस्ट नेशन है और ये बहुत बड़ा नहीं है in terms of geographical location, but इसकी जो मिलिट्री है या जो डिफेंस सिस्टम है वो इनडोमिटेबल है, मतलब अनबीटेबल है। यहाँ पे हर घर से रिक्वायरमेंट होती है कि हर एक ब-, बंदा पहले मिलिट्री में कुछ समय बिताएगा, एक्सरसाइज करेगा मिलिट्री को, उसके बाद ही वो जो जॉब करना चाहता है अपने प्रोफेशन को फॉलो कर सकता है, बट उससे पहले उसको एक बार डिफेंस में जाना पड़ेगा। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सिस्टम है ISRAEL का। तो one of the most powerful country in terms of science and technology, science and technology की भी यहाँ पे एबेंडेंस है और बहुत अच्छे यहाँ पे इनोवेशंस देखे जाते हैं। Country with maximum number of citizens belonging to defence background. अब ऐसा क्यों होता है कि ISRAEL के हर एक हर एक मेंबर को वहाँ पे मिलिट्री में पार्ट लेना पड़ता है या मिलिट्री की एक्सरसाइज करनी पड़ती है? ऐसा इसलिए क्योंकि ISRAEL की लोकेशन ऐसी है कि इसके आसपास सब एनिमीज कंट्री हैं, जिसकी वजह से अगर ये डिफेंस में फुल फ्लेज नहीं होगा तो ये बहुत जल्दी कोई भी कंट्री इस पर ऑक्यूपाई कर सकती है और ओवर, ओवर पावर कर सकती है। इसके बाद influences the politics of south western Asia. हम देखते हैं किस तरह से चाइना को बोला जाता है कि ये इन्फ्लुएंस करता है साउथ वेस्टर्न एशिया को, बट ISRAEL अब एक नया प्लेयर है साउथ वेस्टर्न एशिया का, जो कि वहाँ की पॉलिटिक्स को लुक आफ्टर करता है या उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल करता है। बट ISRAEL INDIA का बहुत अच्छा दोस्त है, जिसकी वजह से इन दोनों ही कंट्रीज़ के लिए ये बेनिफ-, बेनिफिट है कि दोनों ग्रो कर सकती हैं एज अ सुपर पावर।
इसके बाद ISRAEL has achieved new heights by the virtue of indomitable defence system, technological innovations, industrialisation and agriculture. तो ISRAEL ने न्यू हाइट्स World Politics में कैसे जमाई? क्योंकि इसका डिफेंस सिस्टम बहुत ही ब्यूटीफुल है। मैंने आपको बताया कि किस तरह हर घर से एक पर्सन को मिलिट्री में पहले एक्सरसाइज करना पड़ता है, उसके बाद ही वो अपने प्रोफेशन को फॉलो कर सकता है। और यहाँ का इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ही डिसेंट वे में किया गया, जिसकी वजह से यहाँ पे इकोनॉमी भी इफेक्ट नहीं हुई, जैसा जो हमें देखने को मिला था शॉक थेरेपी में रशिया में। इसके बाद यहाँ पे एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छे इनोवेटिव वे में किया जाता है। सो आई होप आपको ये सारे ही New Centres Of Power समझ में आए होंगे और ये चैप्टर आपको जो भी डाउट्स थे BRICS, RUSSIA, INDIA and ISRAEL के रिगार्डिंग वो आपके क्लियर हो गए होंगे। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो कि बोर्ड्स में मोस्ट फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले describe the objectives of ASEAN. I hope ASEAN you remember, Association of South East Asian Nation. Second, explain the Marshall Plan. Marshall Plan के अंदर, अ, यूरोप को एड मिली थी यूएस की तरफ से उसकी इकोनॉमी के रिवाइवल के लिए। इसके बाद explain the steps taken by China to improve its economy. जो चाइना की ओपन डोर पॉलिसी थी और जो चाइना ने डिफरेंट पॉलिसीज अडॉप्ट करी थी अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए। इसके बाद discuss the significance of INDIA as a new centre of power. ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि बोर्ड्स जो भी प्लान करते हैं या जो पेपर सेट करते हैं उनका माइंडसेट ये रहता है कि बच्चों को इंडिया पे ज़्यादा एम्फेसाइज किया जाए, क्योंकि हम लोग इंडिया के सिटीज़न हैं तो हमको इंडिया के रिगार्डिंग में नॉलेज ज़्यादा होनी चाहिए। Last, elucidate the perspective of BRICS. BRICS हमने अभी रिसेंटली इस वीडियो में पढ़ा है, तो I hope you remember this part. So इसी के साथ हमने हमारा चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। I hope you like this video. अगर आपकी वीडियो से कुछ हेल्प मिली है तो अपने फ्रेंड्स की भी हेल्प करिए एंड Comment Section में अपनी problems you can ask me and don't forget to subscribe my channel.